हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अगर आपको ये CANDLE दिखे तो इसके बाद आपको गलती से भी बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट नहीं करना है, और अगर आप बाई साइड की तरफ जाएंगे तो आप TRAP में फंस सकते हैं। और वो CANDLE है कौन सा, मैं आपको यहीं पे दिखाना चाहूँगा। देखिए, इस तरह का आपको CANDLE जब भी दिखे, स्मॉल रेड CANDLE या फिर ग्रीन कुछ भी हो, उसके बाद अगर आपका कोई बिग ग्रीन CANDLE बनता है तो जनरल इसके बाद लोग आपको क्या बोलते हैं, यहाँ पे आपका बुलिश इंगल्फिंग बना है, ये दिखा रहा है कि बायर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, और यहाँ पे सारे लोग आपको बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करने को बोलते हैं। लेकिन मैं आपको बोलता हूँ कि ये CANDLE बनने के बाद बाई नहीं करना है। तो मैं जो सारे लोग बोलते हैं उसके अगेंस्ट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसके पीछे का लॉजिक है और आपको ये पूरा वीडियो देखने के बाद लॉजिक समझ में आ जाएगा, फिर आप भी ये सारा CANDLE बनने के बाद ट्रेडिंग अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि ऐसा CANDLE फॉर्म होने के बाद जहां पे बायर्स बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं, इसके बावजूद भी हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस क्यों नहीं इनिशिएट करेंगे। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और अगर आप चार्ट को देखो तो ये आपका एल एन टी का चार्ट है, 2 आवर का चार्ट है। टाइम फ्रेम की बात करें तो इसका हम इस्तेमाल किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। यहाँ पे हमने डिफरेंट एग्जांपल लिया, डिफरेंट टाइम फ्रेम में, आप जिस भी टाइम फ्रेम में सूटेबल है वो वाला आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको उस तरह का CANDLE खोजना, देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक स्मॉल रेड CANDLE और काफ़ी बिग ग्रीन CANDLE है, जो कि काफ़ी हद तक क्या बना रखा है, ये आपका बुलिश इनगल्फिंग CANDLE का फॉर्मेशन यहाँ पे करता हुआ दिख गया है। तो इसके बाद क्या करना, जनरली लोग इसके बाद क्या बोलते हैं कि यहाँ पे जो बायर्स हैं वो काफ़ी हद तक हमें स्ट्रांग दिख रहे हैं, बायर्स का प्रेजेंस दिख रहा है, और जनरल इसके बाद आपको बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना। लेकिन यहीं पे आप TRAP में फंस जाते हैं, यहीं पे आप जाल में फंस जाते हैं, ऐसा आपको नहीं करना है। अब ऐसा हमें क्यों नहीं करना है कि जहाँ पे बायर्स स्ट्रांग है उसके बावजूद भी हम बाय साइड की तरफ नहीं जा रहे हैं। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि यहाँ पे आप बाय साइड की तरफ जो एंट्री लोगे वो इस CANDLE के हाई के ऊपर ही एंट्री लोगे, यानी यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये क्लियर है, इससे पहले तो हम एंट्री ले नहीं सकते। उसके बाद जो एसएल रहेगा इस CANDLE का लोएस्ट पॉइंट ही हमारा एसएल रहेगा, यानी इसके नीचे या ऊपर और हम एसएल नहीं लगा सकते। एसएल का प्रीफर्ड पॉइंट हमारा यही होगा और एंट्री करने का प्रीफर्ड पॉइंट यही होगा। अब हम यहाँ पे पॉइंट देख लेते हैं। अगर हम एल एन टी की बात करें तो यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं वो आपका 1517 के करीब एंट्री ले रहे हैं। तो एंट्री प्राइस यहाँ पे हम लिख देते हैं 1570 करीब हम एंट्री ले रहे हैं। अब यहाँ पे हमारा एसएल पॉइंट क्या होता है वो भी हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं। एसएल की बात करें तो लगभग आपका 1500 करीब यहाँ पे हमारा एसएल बन रहा है। तो एसएल हमारा बन रहा है 1500।
तो यहाँ पे स्टॉप लॉस मेरा कितने पॉइंट का हो गया, स्टॉप लॉस मेरा हो गया 70 पॉइंट का। और अगर आप परसेंटेज टर्म्स में बात करें तो यहाँ पे जो एसएल बन रहा है वो लगभग 5% के करीब एसएल बन रहा है। और आप 5% के स्टॉप लॉस साथ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करोगे, प्रॉफिट हुआ तो चलिए ठीक है, लेकिन अगर बाई चांस आपको नुकसान हो गया तो यहाँ पे अगर आप फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो आपको बिग लॉसेस उठाना पड़ेगा, उस लॉस से रिकवर कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। और अगर आप डिलीवरी में भी ट्रेड करते हो या स्विंग ट्रेडिंग भी करते हो फिर भी 5% का लॉस बहुत बड़ा लॉसेस होता है। टारगेट यहाँ पे मेरा कुछ भी रहे, टारगेट यहाँ पे मेरा 50 पॉइंट रहे, 100 पॉइंट रहे और इनफैक्ट 200 पॉइंट भी रहे, फिर भी हमारा चांसेस है कि स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। और जब स्टॉप लॉस हिट होगा तो ये हमें मेजर लॉस दे के जाएगा, उस लॉस से उबर पाना मुश्किल है। इसलिए यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो रिस्क फैक्टर है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। रिस्क इंक्रीज होने के कारण हम यहाँ पे क्या करेंगे, ट्रेडिंग पोजीशंस अवॉइड करेंगे। जनरली जब भी आपको इस तरह का लॉन्ग CANDLE दिखता है तो वहाँ पे जो रिस्क फैक्टर है वो इंक्रीज हो जाता है और लोग इसी चक्कर में फंस जाते हैं और जिनका स्टॉप लॉस हिट होता है वो दोबारा मार्केट में एंट्री नहीं कर पाते हैं, वो मार्केट से हमेशा के लिए एग्जिट कर बैठते हैं। तो आपको अगर मार्केट में सर्वाइव करना है तो इस तरह का कॉलिंग अपॉर्चुनिटी आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे रिस्क बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे बायर्स स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं और कई बार हमें प्रॉफिट भी देगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं प्रॉफिट आपको ठीक ठाक मिल जाएगा, लेकिन अगर बाई चांस कभी स्टॉप लॉस हिट हो गया तो फिर उससे उबर पाना मुश्किल होता है, इसलिए हम इसको अवॉइड करना प्रेफर करेंगे। और यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जाम्पल लेते हैं। तो यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हमारा टाइटन का 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला, जिसमें आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब देखिए आपका रेड CANDLE है, ग्रीन CANDLE है, फिर आपका एक स्ट्रॉन्ग ग्रीन CANDLE जो कि दिखा रहा है कि क्या है, जो बायर्स हैं वो काफ़ी हद तक क्या दिख रहे हैं, यहाँ पे हमें स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं। अब बायर्स स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं तो जनरली लोग क्या करते हैं, आपको बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना, सारे लोग यही करते हैं। इस CANDLE के हाई को मार्क कर लेंगे, प्राइस जैसे ही देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर निकला, हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और इस सिचुएशन में हमारा एसएल यही रहेगा, यानी स्टॉप लॉस काफ़ी बिग हो गया। यहाँ पे भी अगर आप बात करें तो लगभग आपका 4 से 5% करीब आपका एसएल जरूर बन जाएगा। और इस कंडीशन में आपका क्या हुआ, एसएल यहाँ पे आपका हिट हुआ है और यहाँ पे आपको काफ़ी मेजर लॉसेस उठाना पड़ेगा। तो इसी टाइप के मेजर लॉसेस से बचने के लिए यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना पड़ेगा। और एक और चीज़ है कि no trade is also a trade, यानी अगर हम ट्रेड नहीं करते हैं वो भी एक तरह का हमारा ट्रेड ही कहलाता, ट्रेडिंग टेक्निक कहलाता है, जहाँ पे हम अपने लॉसेस को कम करते हैं और ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करते हैं। और एक और चीज़ ध्यान रखना है कि आपको उस जगह काम करना है जहां पे आपका जो रिस्क है वो कम हो और जो रिवॉर्ड हो वो ज़्यादा हो, यानी आपका विनिंग परसेंटेज ज़्यादा हो।
यानी अगर मेरा एसएल हिट हुआ, सबसे पहले अगर आप मार्केट में ट्रेड करते हैं तो जितना निगेटिव हो सकता है वो निगेटिव सोच के उसके लिए तैयार रहिए। अगर आप वो निगेटिव आपको हर्ट करता है या फिर उस निगेटिव के बारे में सोच के आप परेशान हो रहे हैं तो फिर आपको मार्केट में उस पार्टिकुलर ट्रेड के लिए एंट्री नहीं करना। प्रॉफिट तो चलिए आएगा आएगा, लेकिन मैक्सिमम लॉसेस कितना हो सकता है, अगर मैक्सिमम लॉसेस मुझे हो गया तो क्या हम उस लॉस से रिकवर कर सकते हैं, ये सिचुएशन अपने माइंड में डेवलप कीजिए और उसके बाद ट्रेड कीजिए। फिर आप सही ट्रेड इनिशिएट करेंगे और लॉसेस होने के बावजूद भी आप उस लॉस से रिकवर करके मार्केट में आगे तक बने रह सकते हैं। और मार्केट में लॉन्ग टर्म सर्वाइव करना है तो इस तरह का रिस्क उठाने से बचना पड़ेगा, जहां पे आपको बिग रिस्क नहीं उठाना, आपको छोटा-छोटा रिस्क उठाना है। तो यहाँ पे हमने ये टाइम फ्रेम लिया 15 मिनट के चार्ट में, तो ये आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। 15 मिनट यूज करो, 1 आवर यूज करो, 2 आवर यूज करो, हर एक जगह आपको जब भी इस तरह का लॉन्ग ग्रीन CANDLE दिखे जहां पे हमारा एसएल काफी बिग हो और रिवॉर्ड के ऊपर हम बात ही नहीं करेंगे अगर इतना बड़ा एसएल आ जाता है तो। तो यहाँ पे हम एक और एग्जांपल देखना चाहेंगे और ये एग्जांपल है आपका आवरली चार्ट में। तो यहाँ पे इससे पहले हमने 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एग्जांपल देखा है, हमने 2 आवर के टाइम फ्रेम में एग्जांपल देखा, अब हम यहाँ पे आवरली टाइम फ्रेम में देख रहे हैं, क्योंकि इस तरह का CANDLE आपको रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलता है, जिसके बाद बायर्स में काफ़ी ज़्यादा जोश आ जाता है और वो बिना सोचे समझे ट्रेड इनिशिएट कर लेते हैं। तो कोई भी ट्रेड आप लेते हैं, चाहे कोई भी STRATEGY यूज करे, वो STRATEGY चाहे कितना भी सटीक हो, कितना भी एक्यूरेट क्यों ना हो, एट लास्ट आपको ट्रेड इनिशिएट करने से पहले रिस्क रिवॉर्ड आपको जरूर चेक करना है। यानी ट्रेड लेने से पहले कोई एक पॉइंट जो आपको चेक करना वो होगा आपका रिस्क और रिवॉर्ड, यानी रिस्क मेरा कितना है। अगर मेरा रिस्क हिट होता है यानी मुझे लॉस हो जाता है तो क्या वो लॉस हम सहन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, वो चीज़ यहाँ पे आपको कैलकुलेट करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं आपका रेड ग्रीन है, उसके बाद यहाँ पे एक ज़बरदस्त आपका ग्रीन CANDLE का फॉर्मेशन हुआ है। बाई करना होगा तो हम यहाँ पे बाई करेंगे और अगर एसएल लगाना होगा तो यहाँ पे हम एसएल लगाएंगे। प्राइस आपका थोड़ा सा ही ऊपर गया, नीचे आया और आपका एसएल हिट किया है। तो कई बार जो रिटेल ट्रेडर का जो सेंटिमेंट होता उसी सेंटिमेंट के साथ खेला जाता है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका एग्जैक्ट नीचे आया, सिर्फ आपका एसएल हिट करने के लिए नीचे आया, क्योंकि उसको पता है कि मैक्सिमम लोगों का जो एसएल है वो कहाँ पे रहेगा, मैक्सिमम लोगों का जो स्टॉप लॉस है वो कहाँ पे रहता है। आपका स्टॉप लॉस हिट किया, फिर प्राइस आपका ऊपर गया, लेकिन उतना ऊपर नहीं गया कि जितना आपको वो प्रॉफिट दे पाए। इसलिए यहाँ पे आपको सोच समझ के रिस्क कैलकुलेट करके ट्रेड लेना। यहाँ पे अगर हम रिस्क की बात कर लें तो हमारा जो एंट्री बनेगा वो एंट्री पॉइंट मैं आपको दिखा देता हूँ 1768 के करीब बनेगा, यानी 1770 ले लेते हैं। और अगर हम एसएल की बात करें, यहाँ पे हमारा बन जाएगा एंट्री, और एसएल की अगर हम बात करें तो एसएल जो हमारा यहाँ पे बनेगा वो बनेगा 1680 के करीब।
1680 के करीब, यानी 90 पॉइंट का एसएल बन रहा है। और यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो लगभग 4 से 5% के बीच में हमारा क्या है, एसएल क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। इतना बड़े एसएल के लिए हमें नहीं जाना है अगर हम ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर रहे हैं तो। अगर आपका टाइम फ्रेम 1 साल 2 साल है तो फिर आप विदाउट एसएल के साथ भी जा सकते हैं या फिर इतने बड़े एसएल के लिए आप तैयारी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग करते हैं वो आपका इन्वेस्टमेंट कहलाता है, वो ट्रेडिंग नहीं कहलाता। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो इतने बड़े एसएल के साथ हम नहीं जाएंगे, ये चीज़ आपको सोच समझ के चलना है। तो यहाँ पे हमने एग्जांपल देखा 1 आवर के टाइम फ्रेम में। अब यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आ गए। डेली चार्ट में भी आपको इस तरह का CANDLE देखने को मिलेगा। हम मल्टीपल एग्जांपल इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ये CANDLE आपको हर एक टाइम फ्रेम में रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे लोग रेगुलर बेसिस पे TRAP होते हैं और इस तरह के बहुत सारे क्वेरीज भी आए। इसी को लेके हमने इस तरह का वीडियो बनाया जहाँ पे आप लॉसेज से बच सकते हैं। लॉसेज से बचने का भी एक तरीका होता है, वो तरीका आपको सीखना पड़ेगा, तभी आप मार्केट में लंबे समय तक बने रह सकते हैं। मार्केट में एंट्री करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, एंट्री डेली लाखों लोग करते हैं लेकिन सर्वाइवल बहुत कम लोगों का हो पाता है और आपको वही सर्वाइवल मेंटेन करना है। यहाँ पे भी देख सकते हैं जो एसएल हमारा यहाँ पे होगा और एंट्री एसएल से काफ़ी दूर हो रहा है, यानी एसएल और एंट्री का जो डिस्टेंस कवर करने में आपको अच्छा खासा टाइम लग जाता है। और जब भी इतना ज़्यादा रिस्क हो या फिर एसएल एंट्री में ज़्यादा डिफरेंस हो तो हम सिंपल एक काम करेंगे भाई, हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे, हम अगला अपॉर्चुनिटी का वेट करेंगे जहाँ पे हमारा जो रिस्क हो वो काफ़ी कम हो। रिस्क कम के साथ यहाँ पे हम ट्रेड करना इनिशिएट करेंगे, हम यहाँ पे रिस्क ज़्यादा नहीं लेंगे। सो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं था, आपको समझ में आ गया होगा। और अब आप भी समझ गए होंगे कि इस तरह का ग्रीन CANDLE जहां पे बायर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इसके बावजूद भी हमें बाई साइड की तरफ पोजीशंस क्यों नहीं इनिशिएट करना है। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम अपना वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।